हाल ही में सीमा हैदर नेशनल टेलीविज़न पर रोमांटिक होते हुए दिखाई दी थी। सीमा हैदर और सचिन मीणा एक साथ एक नेशनल टेलीविज़न पर इंटरव्यू दे रहे थे। इस इंटरव्यू के दौरान सचिन मीणा ने सीमा को किस करने की कोशिश की। हालांकि एंकर ने रोक लिया, लेकिन ये वीडियो तेज़ी से वायरल हो रही है, जिसमें अब सीमा हैदर और सचिन मीणा पर को खूब ट्रोल किया जा रहा है। ट्रोल भी इस बात को लेकर के कि सचिन और सीमा समाज में इस तरीके की हरकतें करके एक बुरा संदेश दे रहे हैं। ऐसे में सीमा हैदर की कई और वीडियो सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रही है। किसी वीडियो में सीमा हैदर अकेले डांस करती हुई दिखाई देती हैं, तो किसी में अपनी ननद के साथ छत पर डांस करते हुए दिखाई दे रही हैं। अब सीमा हैदर ने अपने पति सचिन मीणा को खुश करने के लिए एक और खास काम किया है। जी हाँ, सीमा हैदर जहां अपने पति की तारीफ करते हुए नहीं थकती, तो वहीं अब पति के लिए सीमा हैदर ने शायरी कही है। हालांकि शायरी को सुन करके आप भी हंसी नहीं रोक पाएंगे, लेकिन सीमा हैदर ने ये शायरी अपने पति सचिन मीणा के लिए कही। अब ऐसे में सीमा हैदर हर वो काम करना चाहती है जिससे सचिन और सचिन का परिवार खुश हो जाए, चाहे वो पूजा पाठ हो या फिर व्रत तीज त्योहार। सीमा हैदर कोई भी मौका नहीं छोड़ती जिससे वो अपने पति का दिल ना जीत पाए। हालांकि ये सारी वीडियोस पाकिस्तान में भी वायरल हो रही है। पाकिस्तान में मौजूद सीमा हैदर का पति गुलाम हैदर इस वीडियो को देख करके अपनी अलग-अलग राय दे रहा है और उतना ही गुस्सा भी जाहिर कर रहा है। gulam haider की माने तो वो जल्द ही सीमा हैदर से अपने बच्चों को लेने के लिए आएगा और साथ ही सीमा हैदर को सज़ा भी दिलवाएगा। हालांकि सोशल मीडिया पर सीमा और सचिन की जो वीडियो वायरल हो रही है वो काफ़ी खास है, क्योंकि इस वीडियो को लेकर के कहीं उनके मीम्स बनाए जा रहे हैं तो कहीं उन्हें ज़बरदस्त तरीके से आलोचनाओं का सामना भी करना पड़ रहा है।